शुरुआत करते हैं आज के न्यूज़पेपर की हम the Hindu के साथ में। The Hindu की पहली खबर देखने वाले हैं फ्रंट पेज से जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से संबंधित। तो सबसे पहले हम बेसिक बैकग्राउंड देख लेते हैं। ग्रुप ऑफ ट्वेंटी, जिसको हम जी ट्वेंटी बोलते हैं, जहां पर उन्नीस देश आते हैं और एक संगठन आ जाता है जिसको हम यूरोपियन यूनियन कहते हैं। दोनों को मिला देंगे उन्नीस देश और एक इस संगठन को, तो सबको मिलाकर के बीस हो जाता है जी ट्वेंटी। इसमें बीस देशों के अध्यक्ष हर साल बैठक करते हैं, जिसको जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के नाम से जाना जाता है। इन देशों में स्पेन एक ऐसा देश है जिसे परमानेंट अतिथि के रूप में हर साल बुलाते हैं। इस सम्मेलन में सभी देशों के मुख्य विषय, मतलब कि आतंकवाद, इसके अलावा आर्थिक प्रगति, ग्लोबल वार्मिंग, स्वास्थ्य जैसे सभी जरूरी मुद्दे पर चर्चा की जाती है। यदि हम बात कर लें, जितना भी आर्थिक उत्पादन हो रहा है अस्सी परसेंट योगदान यही देते हैं। इसके अलावा पूरे दुनिया की जितनी भी आबादी रह रही है उसकी आबादी का दो तिहाई हिस्सा जी ट्वेंटी देशों के पास है और पूरे दुनिया में जितना भी इंटरनेशनल ट्रेड हो रहा है उसमें से तीन चौथाई हिस्सा इन जी ट्वेंटी देशों का आता है। उन्नीस सौ सतहत्तर में एक इकोनॉमिक क्राइसिस आया था, फाइनेंशियल क्राइसिस आया था। उस संकट को ध्यान में रखते हुए दुनिया की बड़ी-बड़ी अर्थव्यवस्थाओं ने ये सोचा कि हम एक समूह बनाते हैं। उसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में जी ट्वेंटी समूह की स्थापना की गई। ये सात देश थे उस टाइम में, America, Canada, Britain, Germany, Japan, France, Italy. America, Japan, Britain, Germany, Japan, France और इटली। इनके विदेश मंत्रियों द्वारा इसकी स्थापना करी गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य था वित्तीय व्यवस्था, आर्थिक स्थिति में सुधार करना। जी ट्वेंटी की स्थापना की यदि हम बात करें तो विश्व के सात प्रमुख देशों ने जी सेवन की एक नए संगठन की शुरुआत करी थी, जिसका नाम फिर बाद में हमने जी ट्वेंटी कर दिए हैं। स्थापना हुई थी पच्चीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी में। इसका पहला शिखर सम्मेलन हुआ था दो हज़ार आठ में वाशिंगटन में, यूएस में। तभी से लेकर के हर साल इसका आयोजन होने लगा है और इसका सम्मेलन का जो आयोजन है अलग-अलग देश में किया जाता है। जी ट्वेंटी देशों के नाम यहाँ पर बताए गए हैं: अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, कनाडा, चीन, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Russia, Saudi Arab, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, तुर्की, UK, US, European Union. G twenty के जो समिट हैं अभी तक जो आयोजित हुए हैं, जैसे कि पहला हुआ था कहाँ, दो हज़ार आठ में वाशिंगटन यूएस में, दो हज़ार नौ लंदन यूके में हुआ, दो हज़ार इक्कीस का जो समिट था इटली में हुआ था और दो हज़ार बाईस का होने वाला है अपने इंडिया में।
चलिए अब देख लेते हैं न्यूज़ में कौन-कौन सी बातें बताई गई हैं जी ट्वेंटी समिट को लेकर के। जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन जो होगा उसमें फूड और एनर्जी सिक्योरिटी के ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस किया जाएगा। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी क्या काम करने वाले हैं, ये कई सारे वर्ल्ड लीडर के साथ मिलेंगे बाली में। He will discuss the plans for the G twenty twenty three summit to be held under India's presidency. बताया जा रहा है इंडिया इसकी अध्यक्षता करने वाला है, उसके लिए क्या प्लानिंग हो सकती है, ठीक है, जैसे कि एनवायरनमेंट और जेंडर इश्यूज पर भी चर्चा होने वाली है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी छोड़ देंगे बाली मंडे को दिन, ताकि वो अटेंड कर सकें जी ट्वेंटी समिट को 15 नवंबर एंड 16 नवंबर को। फूड एंड एनर्जी सिक्योरिटी, इसके अलावा post COVID nineteen health issue will be at top of the agenda in session at the summit in the Indonesian cities. बताया जा रहा है कि ये जो इंडोनेशियन सिटी है यहाँ पर ऐसे कौन-कौन से मुद्दे हैं जिनके ऊपर डिस्कशन किया जाना है। मिस्टर जो मोदी हैं वो कई सारे जी ट्वेंटी के जो लीडर हैं उनके साथ में मुलाकात करेंगे, लेकिन ये कंफर्म नहीं हुआ है कि उनके नाम कौन-कौन, किन-किन से वो मिलने वाले हैं। He will also address the Indian community in Bali. इसके अलावा बाली में जो भारतीय लोग रहते हैं उनसे भी जा कर के मिलने वाले हैं और वहाँ का जो मैंग्रोव फॉरेस्ट है उसको भी विजिट करने वाले हैं। Mister Modi also use the opportunity to invite all other G twenty leaders. Mister Modi के पास ये भी एक अपॉर्चुनिटी है कि वो जी ट्वेंटी के कुछ और भी जो मेंबर्स हैं, लीडर्स हैं, उनको क्या करें, इनवाइट करें to the next summit in India, क्योंकि ये जो नेक्स्ट समिट है इसका आयोजन कहाँ किया जाना है, इंडिया में, सितंबर 2023 में। ये जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है पार्टिकुलरली स्पेशल माना जा रहा है because India will hold the presidency of G twenty from एक दिसंबर 2022 for a one year period, एक साल के लिए, and the presidency handover will take place during the summit in Bali. Front page में जो अगली न्यूज़ आई है वो अमेरिका की संसद व्यवस्था से संबंधित आई है। तो हम अमेरिका का जो संसद है उसके बारे में कुछ बेसिक बैकग्राउंड देख रहे हैं। अमेरिका का लोकतंत्र सबसे पुराना माना जाता है। भारत को दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र कहते हैं, लेकिन अमेरिका विश्व का सबसे पुराना डेमोक्रेसी है, लोकतंत्र है। करीब 200 साल पहले 1804 में यहाँ चुनाव की शुरुआत हुई थी। पहले उपराष्ट्रपति का चुनाव भी इलेक्टोरल कॉलेज ही करता था।
लेकिन तब अलग-अलग मत नहीं डाले जाते थे। उस समय जिसे सबसे ज़्यादा वोट मिलता था वो राष्ट्रपति बन जाता था और दूसरे नंबर पर रहने वाला व्यक्ति उपराष्ट्रपति निर्वाचित होता था। यहाँ हर चार साल में चुनाव होते रहते हैं। अमेरिकी संसद की बात करें तो भारत की तरह अमेरिकी संसद में भी दो सदन हैं। पहला है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव जिसे प्रतिनिधि सभा हम कहते हैं। इसके सदस्य हैं 435। दूसरा आता है सीनेट जिसमें 100 सदस्य हैं। इसके अलावा अमेरिका के इक्यावनवे राज्य कोलंबिया से तीन सदस्य भी आते हैं। इस तरह संसद में कुल 538 हो गए, सबको मिला देंगे तो। द्विदलीय व्यवस्था है यहाँ की। अमेरिकी लोकतंत्र में द्विदलीय राजनीतिक व्यवस्था, इसका मतलब यह है यहाँ पर दो ही मेन पार्टी हैं, इसलिए त्रिशंकु संसद का खतरा भी यहाँ पर नहीं होता है। रिपब्लिकन और डेमोक्रेट यहाँ की दो प्रमुख पार्टी हैं, अन्य दलों का यहाँ कोई वजूद नहीं है। राष्ट्रपति बनने की आकांक्षा रखने वाले उम्मीदवार सबसे पहले एक समिति बनाते हैं जो चंदा इकट्ठा करने और संबंधित नेता के प्रति जनता का रुख भांपने का काम करती है। कई बार ये प्रक्रिया चुनाव से दो साल पहले ही शुरू हो जाती है। इसके अलावा यदि हम बात करें योग्यता, यदि आपको राष्ट्रपति बनना है तो व्यक्ति का जन्म अमेरिका में हुआ होना चाहिए, चौदह साल से या फिर देश में रह रहा है, उसकी आयु कम से भी कम पैंतीस साल होना चाहिए। साथ ही राष्ट्रपति को अंग्रेजी भाषा आना जरूरी है। राष्ट्रपति का चुनाव 538 इलेक्टर्स करते हैं। राष्ट्रपति बनने के लिए कम से कम 270 इलेक्टोरल मत हासिल करना जरूरी है। अमेरिकी कानून के मुताबिक राष्ट्रपति पद के दो कार्यकाल के बाद कोई भी व्यक्ति तीसरी बार चुनाव नहीं लड़ सकता। आप ज़्यादा से ज़्यादा दो बार ही राष्ट्रपति बन सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ के चुनाव प्रक्रिया की। दुनिया के सबसे ताकतवर देश अमेरिका में राष्ट्रपति प्रेसिडेंट पद के लिए चुनाव की प्रक्रिया भारत के मुकाबले काफ़ी पेचीदा और लंबी होती है। अमेरिका संविधान के आर्टिकल दो में राष्ट्रपति के चुनाव की व्यवस्था को उल्लेख किया गया है। संविधान में इलेक्टोरल कॉलेज के जरिए राष्ट्रपति के चुनाव की व्यवस्था की गई। हालांकि अमेरिकी संविधान निर्माताओं का एक वर्ग इस पक्ष में था कि संसद को राष्ट्रपति चुनने का अधिकार मिले, जबकि दूसरा धड़ा सीधी वोटिंग के जरिए चुनाव के हक में था। इलेक्टोरल कॉलेज को इन दोनों धड़ों की अपेक्षाओं के बीच की एक कड़ी माना जाता है। तो ये दोनों के बीच का डिसीजन यहाँ पर लिया गया है। पहले होता है पार्टी में चुनाव। राष्ट्रपति चुनाव के पहले राजनीतिक दल अपने लेवल पर प्रतिनिधि चुन लेते हैं। प्राथमिक चुनाव में हुए जो चुना गया व्यक्ति है दूसरे दौर में राजनीतिक दल का हिस्सा बनते हैं और अपनी पार्टी के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार का चुनाव करते हैं। यही वजह है कि कुछ राज्यों में जनता प्राइमरी दौर में मतदान का इस्तेमाल न करके कॉकस के जरिए पार्टी प्रतिनिधि का चुनाव करती है। तो क्या होता है कॉकस और प्राइमरी?
कॉकस में पार्टी के सदस्य इकट्ठे हुए। स्कूल, घर या फिर सार्वजनिक स्थलों पर उम्मीदवार के नाम पर चर्चा की जाती कि कौन व्यक्ति को खड़ा करें। वहाँ मौजूद लोग हाथ उठाकर उम्मीदवार का चयन करते हैं। वहीं प्राइमरी में मतपत्र के जरिए मतदान होता है। हर राज्य के नियमों के हिसाब से अलग अलग तरह से प्राइमरी होती है और कॉकस प्रक्रिया भी हर राज्य के कानून के हिसाब से अलग अलग होती है। तो कहाँ से शुरुआत होती है चुनाव की प्रक्रिया? राष्ट्रपति चुनाव की प्रक्रिया आयोवा और न्यू हैम्पशायर से चालू होती है। दोनों ही राज्य हैं, छोटे छोटे हैं, मगर यहाँ की आबादी में चौरानवे प्रतिशत लोग गोरे हैं, जबकि पूरे अमेरिका में गोरों की आबादी सतहत्तर परसेंट है। यहाँ सबसे पहले कॉकस या प्राइमरी होता है। इन दोनों राज्यों में मिली जीत आगे की चुनावी मुहिम पर खास खासा असर डालती है। यहाँ की जीत का मतलब ये नहीं है कि प्रत्याशी को पार्टी की उम्मीदवारी मिल गई है, लेकिन आयोवा और न्यू हैम्पशायर की जीत मीडिया कवरेज दिलाने में काफ़ी मददगार होती है। इसके बाद अमेरिका में चुनाव के लिए दिन और महीना बिल्कुल तय रहता है। यहाँ चुनावी साल के नवंबर में पड़ने वाले पहले सोमवार के बाद पड़ने वाले पहले मंगलवार को मतदान होता है। नवंबर महीने में पहला सोमवार, उसके बाद जो मंगलवार आता है उस दिन वोटिंग होती है। हालांकि यहाँ साठ दिन पहले वोट डालने की प्रक्रिया चालू हो जाती है। इस अवधि में अमेरिका से बाहर रहने वाला व्यक्ति भी ऑनलाइन वोट डाल सकता है। फिर मंत्रिमंडल कैसे बनेगा? भारत से बिल्कुल अलग है मंत्रिमंडल। यहाँ मंत्री बनने वाले व्यक्ति के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो संसद का सदस्य हो, ना ही उसके लिए राजनीतिक दल का सदस्य होना ज़रूरी है। यदि राष्ट्रपति को लग रहा है तो वो विरोधी पार्टी के सदस्य या फिर किसी विशेषज्ञ को भी मंत्री बना सकता है। न्यूज़ की बात करें तो न्यूज़ में तो कुछ खास नहीं आया है। बताया जा रहा है कि डेमोक्रेट्स की जो पार्टी है उसका दबदबा रहा है यूएस की सीनेट में। तो आप देख रहे हैं जो बाइडेन को जो व्यक्ति दबाना चाहते थे, जो पार्टी, उनको वो दबा नहीं पाई है और इनका दबदबा पूरा चला आ रहा है। इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं डायबिटीज़ की बीमारी से संबंधित। Diabetes one of the leading cause माना जाता है डेथ का अक्रॉस ग्लोब। पूरे विश्व भर में डायबिटीज़ के चलते चलते बहुत सारे लोगों की डेथें होती हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन का कहना है कि लगभग 422 मिलियन लोगों की, ठीक 422 मिलियन पीपल जिंदा है डायबिटीज़ की बीमारी को लेकर के world wide. Every year we celebrate 14 November as world diabetes day. हर साल हम 14 नवंबर को विश्व डायबिटीज़ दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का कहना है इस साल का जो थीम रहा है वो क्या है, access to diabetes education. This is an umbrella term they have used to simply overall across access to diabetes medicines and care.
लोगों को मेडिसिन की पहुंच हो सके, लोगों तक मेडिसिन पहुंचाई जा सके, इसके अलावा मेडिसिन उन उनकी केयर की जा सके, इसको लेकर के access to diabetes education theme रखी गई है। सिमिलरली इंटरनेशनल डायबिटीज़ फेडरेशन कहता है विश्व के लीडरों से कि आप क्या काम करिए, ज़्यादा से ज़्यादा मरीजों तक डायबिटीज़ केयर पहुंचाइए, ट्रीटमेंट पहुंचाइए, easy for people across the globe, सब लोगों को डायबिटीज़ की केयर मिल सके, ट्रीटमेंट मिल सके, ऐसा आ, ऐसी गुहार लगाया जा रहा है किसके द्वारा, इंटरनेशनल डायबिटीज़ फेडरेशन के द्वारा। According to the IDF, International Diabetes Federation, diabetes atlas tenth edition की बात करें 2021 में 537 मिलियन इंडिविजुअल एज्ड बिटवीन 20 से लेकर के 79 इयर्स वर्ल्ड वाइड है डायबिटीज़। आईडीएफ का रिकॉर्ड कह रहा है 2021 का यदि हम डाटा उठा करके देखेंगे तो 537 मिलियन इंडिविजुअल ऐसे हैं जिनकी उम्र है 20 से लेकर के 79 इयर्स, पूरे विश्व भर में इनको डायबिटीज़ की बीमारी है। At and the total number of people affected with the diabetes this disease is estimated to have risen to 643 million by 2030। 2030 तक जो बीमार लोग हैं उनकी संख्या 643 मिलियन होने वाली है। एक सर्वे है 2021 का साउथ ईस्ट एशिया में 90 million adults had diabetes. South East Asia की हालत ख़राब है, 90 मिलियन लोग ऐसे हैं एडल्ट लोग जिनको डायबिटीज़ की बीमारी है। डायबिटीज़ एक क्रॉनिक डिसीज़ बीमारी मानी जाती है जो कि सिग्नल देती है high glucose level in blood, जो बता रही है कि हमारे खून में ग्लूकोज का लेवल बढ़ गया है। जब हम कंज्यूम करते हैं food, our body break down the different nutrient present in food. जब हम कोई भी खाना खा रहे हैं तो हमारी बॉडी क्या काम करती है, उस खाना को अलग अलग न्यूट्रिएंट्स में तोड़ देती है, such as carbohydrate, protein and fat into their basic unit and release the same into our blood. उनकी बेसिक यूनिट में उसको तोड़ देगी और उसको रिलीज कर देगी, हमारे खून में उसको पहुंचा देगी। The carbohydrate gets into blood in the form of glucose. हमारी बॉडी यदि कार्बोहाइड्रेट के रूप में हमारे खाना को तोड़ रही है तो वो हमारे खून में ग्लूकोज के रूप में जमा हो जाता है। This is where the role of insulin comes into play. और यहाँ से इंसुलिन का रोल काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। इंसुलिन एक हार्मोन है जिसको प्रोड्यूस किया जाता है हमारे पेनक्रियास के द्वारा, अग्नाशय के द्वारा। ये काफ़ी क्रूशियल है for carrying the glucose from the blood stream to cells required for the producing energy. अब ये इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि इस ग्लूकोज को कैरी करेगा from the blood stream to the cells required for producing energy. Glucose को यहाँ से लेगा, कहाँ ले जा कर के जाएगा, वो सेल्स को ले देगा ताकि हमारी बॉडी को एनर्जी मिल सके। आगे एक बात और बताई जाती है कि जिस व्यक्ति को डायबिटीज़ की बीमारी है, या तो उस व्यक्ति में इनफ इंसुलिन का निर्माण नहीं हो रहा है, या फिर उसकी जो बॉडी है वो अनेबल है, वो इफ़ेक्टिव यूज़ नहीं कर पा रही है इंसुलिन का प्रोड्यूस बाय हिज बॉडी. अगली न्यूज़ हम देखने वाले हैं पॉक्सो कानून से संबंधित। पॉक्सो कानून को लेकर के high court, Delhi high court ने कुछ डिसीजन सुनवाया, उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। पॉक्सो कानून का मतलब ये नहीं है कि आप क्रिमिनलाइज कर दें कॉन्सेंसुअल रिलेशनशिप को, कॉन्सेंसुलर, कॉन्सेंसुअल, ठीक, कॉन्सेंसुअल का मतलब होता है ऐसे संबंध जो कि सहमति से बनाए जाते हैं। दिल्ली हाई कोर्ट ने रिमार्क किया है कि इंटेंशन ऑफ जो protection of children from sexual offence POCSO act है was to protect children below the age of 18 from sexual exploitation. कानून कहता है यदि किसी लड़के की उम्र 18 साल से कम है, उसके साथ में यदि संबंध बनाए जाते हैं, ठीक है, उसका यदि रेप किया जाता है तो उस चीज़ से प्रोटेक्ट करना है। And it was never mean to criminalise consensual romantic relationship between young adult. लेकिन आप इसका गलत यूज़ नहीं कर सकते हैं कि यदि लड़का और लड़की दोनों सहमति से संबंध बना रहे हैं तो उसको हम क्रिमिनलाइज नहीं कर सकते हैं, ऐसा हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया है। The observation made by Justice Jasmeet Singh while granting bail to a young man who was arrested by the Delhi police. एक यंग लड़का है जिसको दिल्ली पुलिस ने अरेस्ट किया था, एक एफआईआर दर्ज की गई थी by the father of minor girl who accused him for raping and kidnapping his 17 year old daughter with an intent to compel her to marriage. तो देखिए, उनके घर वालों के ऊपर आरोप लगाया जाता है कि उन्हों उसने उनकी लड़की का रेप किया, इसके बाद किडनैप कर लिया, ठीक है, ताकि वो जो है उसके साथ साथ में मैरिज कर सके। The man had moved the court for bail. इसके बाद वो व्यक्ति कहाँ गया, बेल लगाने के लिए कोर्ट गया। उसका कहना था he has been in custody since December 31 December 2021।
इसके अलावा उनके वकील ने कहा before the court that this is a case where the girl came with the man out of her own will. ये ऐसा केस है जहां पर लड़की खुद अपनी इच्छा से सामने आई थी। The counsel said on 27 October 2021 the girl came to the house of man and the next day they went to Punjab and got married. अगले दिन वो कहाँ गए? पंजाब गए और उन्होंने शादी किया। The girl had last year approach the high court of Punjab. इसके बाद लास्ट ईयर वो लड़की कहाँ गई? हाई कोर्ट कहाँ का? पंजाब एंड हरियाणा का। Stating that she had married the man out of her own will. उसने कहा था कि मैंने अपनी इच्छा से उससे शादी करी है। तो मेरे ओपिनियन में ये ऐसा है कि जो इंटेंशन है पॉक्सो का वो प्रोटेक्ट करना है children below the age of 18 years from sexual exploitation. Sexual exploitation से रोकना ही इसका मेन उद्देश्य है। It was never mean to criminalise consensual romantic relationship between young adult, ऐसा कहना। तो पॉक्सो एक्ट को लेकर ये इतना महत्वपूर्ण फैसला है, इसकी सुनवाई ज़रूर होना चाहिए और ये डिसीजन यदि सुप्रीम कोर्ट देता है तो ये और भी अच्छी बात रहेगी, क्योंकि जो रोमांटिक रिलेशनशिप बन जाते हैं यंग बच्चों के बीच में, यदि वो उनको आप क्रिमिनलाइज कर दे रहे हो तो इस एक्ट का तो आप कुल मिलाकर के मिसयूज़ ही कर रहे हैं। इसके बाद की जो अगली न्यूज़ है वो पंजाब से आई है। पंजाब ने बैन लगा दिया है public display of arms songs on culture, gun culture. Punjab की सरकार ने जो सार्वजनिक तौर से आर्म्स का प्रदर्शन किया जाता है, गन कल्चर को लेकर के सॉन्ग गाए जाते हैं, उनके ऊपर बैन लगा दिया है। Under fire from opposition, opposition party की तरफ से बहुत ज़्यादा तीखी आलोचना की गई थी over the law and order issue. Aam Aadmi Party lead Punjab government on Sunday ban कर दिया है public display of fire arm and songs जो कि प्रमोट करते हैं गन कल्चर और वायलेंस को। गवर्नमेंट ने ऑर्डर दिया है कि हम एक रिव्यू करेंगे आर्म लाइसेंस को लेकर के within the next three month, आने वाले तीन महीने में, according to the official order. इसके साथ साथ में डायरेक्शन इशू कर दिए गए हैं for registration of an F I R against those indulging in hate speech. जो व्यक्ति हेट स्पीच में लगे हुए हैं किसी भी कम्युनिटी, जाति, धर्म के ऊपर, उनको एकदम कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाई जाएगी और एफआईआर उनके खिलाफ में दर्ज किया जाएगा। The state witness the killing of Shiv Sena, मतलब टकसाली leader Sudhir Suri and Dera Sacha follower Pradeep Singh on 10 November. तब जाकर के सरकार की तरफ से इस प्रकार का कदम उठाया गया।